हेलो शुदेंट्स एंके मितलो क्लास में आपका स्वागत है जैसा कि आप जानते ही हैं कि इससे पहले का हमारा लेक्चर फर्स्ट हो चुका है जो कि रिलेट कर रहा है सेल और उसके एसेंशेल से क्योंकि आप यह जानते ही हैं कि हम यहाँ पर सेल और गुड्स सेट क्या है और यह वाला टॉपिक अपने आप में ही काफी मोस्ट इंपर्टिंट टॉपिक माना जाता है तो चलिए पर अपने आची क्लास स्टार्ट करती हैं हम बात करेंगे सेल और एग्रिमेंट तो सेल में क्या डिफरेंस है तो मैंने आपको प्रीवेस लेसन में बताया थ कि सेल को define क्या किया गया है सेल को define करा गया है section 4 के subsection 1 में सेल की अगर हम बात की जाए तो सेल की सबसे important qualities सबसे important essential एक यह होता है कि सेल में जो ownership होती है वो immediately buyer को transfer कर दी जाती है सेल में ownership buyer को imagery transfer हो जाती है पर वहीं पर agreement to sale में अगर हम बात करें तो वहीं पर agreement to sale में ownership imagery transfer नहीं होती है agreement to sale में ownership future time में या फिर कोई condition लगा दी गई है तो उस condition के fulfill होने पर ही ownership buyer को transfer होती है चलिए अब एक बार पहले हम इस बारे में अच्छी तरह जान लेते हैं first of all हम जानते हैं sale के बारे में एक example से हम बात clear करते हैं A है A कौन है? एक seller है उसके पास एक wall clock है वो यहाँ पर अपनी wall clock को A एक seller है वो अपनी wall clock यानि कि जो goods है इसका मतलब जो movable property है goods wall clock उसे वह यहाँ पर बायर को बेशने को तयार होता है यहाँ पर उसके बदले में बायर seller को price देता है consideration as a price 5000 रुपे में बात तैय होती है यहाँ पर यह contract of sale है यहाँ पर इसमें जो A है उसने जब इनके बीच में यह contract of sale हुआ उसी टाइम पर जो ownership है जो property in goods है उसी टाइम पर वो बायर को पास आउट हो चुकि है इमेजेटली पाय बायर को ownership पास हो चुकि है इसे हम कहेंगे contract of sale पर वहीं पर अगर हम बात करें इस संबंधने अब की agreement to sale क्या है तो उसको समझने से पहले मैं उसका एक्जाम्पिल बताऊं उससे पहले आप एक बार इसकी definition को रिट करेंगे वेर दप्रांस्वर और प्रॉपर्टी इन गुड्स इस टू टेक प्लेस एड़ फ्यूचर टाइम और सब्जेक्ट तू सम कंडिशन देर आफ्टर तो बी फुल्फिल्ट डा कॉंट्रेक्ट इस रही है और यहां पर जब वो फूचर टाइम आ जाएगा तब वहां पर वो एग्रिमेंट डू सेल बन जाएगा जब वहां पर कंडिशन फुल्फिल हो जाएगी तब लिग्से मिल्ट इसेल बन जाएगा बहुत सिंपल एग्जाम्पिल समझ लीजी इसका जैसे कि यह और यहां पर ए और बी एक सौधा करते हैं कि जो ए है वो अपनी कार बी को पांच लाक रुपे में बेचने को तयार है यह हो गया सेलर और यह हो गया इसमें बायर कि वो अपनी कार उसे पांच लाक में बेचने को तैयार है पर यहां पर इसमें कंडिशन लगा दी गई है कि जो सेलर है वो अभी इस कार पर थोरा सा काम और करें और इस कार में थोरे अच्छे फीचर्स और इंस्टॉल कर दी तो यहां पर एक कार में जो बताए गए फीचर्स हैं वो उसमें इंस्टॉल कर देगा जब वो कंडिशन फुल्फिल कर देगा तभी तो और शिप बायर को पास होगी उससे पहले तक अभी यहां पर इसे केवल एग्रिमेंट टू सेल माना जाएगा एक और एक्जाम्पिल समझों एक हैता ह कि अगले साल उनके फील्ड में उनके खेत में जो भी फसल होगी वह उसे भी को बेच देगा कब बात हो रही है फ्यूचर टाइम में अभी इनके बीच क्या एग्रिमेंट है एग्रिमेंट टू सेल बनेगा यह जब वो फ्यूचर टाइम आएगा तब वहां पर प्रिवेंस लेसंग देखते चलना लेक्ट्टर 123 करके होते जा रहे हैं देखते जाना कोई भी भी निसमत करना लेक्टर वेलगा टांस फरो प्रोपर्टी जहां पर ओनंशिप जो ऑनशिप ए राप्रोपर्टी इन गुड्स यह नहीं वहां पर इस टो टेग प्लेस एर sale और agreement to sale में difference क्या है हमने meaning clear कर लिया अब हम बात करते हैं difference क्या है दोखो sale में ownership immediately transfer होती है पर agreement to sale में ownership कब transfer होगी future time में या वो condition fulfill कर दी जाएगी तब transfer होगी इसलिए कहा गया है कि sale executed contract है और agreement to sell executory contract है अच्छा अब मैं एक बात clear करूँ आपको यहाँ पर इसमें difference में परेशाई नहीं होनी चाहिए कि executed का क्या मतलब है और executory contract का क्या मतलब है क्यों क्योंकि types of contract आप read कर चुके हैं हमने class में बताये थे और वहाँ हम बता चुके हैं executed contract ऐसे contract जो पेजेंट में complete हो गए executory contract जो future में complete होने की बात हो रही है यहाँ पर sale में जो seller है वो किस प्रकार का suit file कर सकता है अगर उसके पैसे बगरा नहीं मिलते हैं तो वो केवल इसमें suit for price दाकिल कर सकता है लेकिन agreement to sale में तो अभी ownership transfer हुई ही नहीं है तो यहाँ पर वो केवल only damages ही claim कर सकता है sale की बात करें तो भाईया जब एक बार sale हो चुकी है तो यहाँ पर अगर कोई goods को loss होता है तो उसकी liability भी buyer की बनेगी भाई बहुत simple example है आप market गए market जाकर आपने कोई mirror खरीदा ठीक है काच का mirror खरीदा दरपन खरीदा आपने जैसे ही आप भार से बहाँ निकले वो अचानक तूट गया और गिर गया loss किसको होगा liability किसकी होगी ownership transfer हो चुकी है buyer को तो liability भी उसी की बनेगी है लेकिन agreement to sale में यह वाली बात नहीं है क्यों क्योंकि अभी तक ownership टांसवर नहीं होई है इसलिए वहां अभी seller ही लाइबल होगा और एक बहुत पुराना सिद्धानत है जैसे ही ownership transfer होती है उसी के साथ में उसके साथ में लगा हुआ रिस्क वो भी अपने आप पासाउन हो जाता है और फिर यहां पर संबन्द में वायर के साथ जब ownership पास हो तो रिस्क भी उसी के साथ पास हो गया है लेकिन यहां पर agreement to sale में ownership अभी भी seller के पास में है इसलिए रिस्क भी अभी भी ownership के पास में है मतलब seller के पास में है जस इन रेम इसका मतलब यह होता है कि अगर एक बार sale हो चुकी है वो पब्लिक ली है इन पर्पिली मतलब पब्लिक ली उसको जाना जाता है कि हाँ भी sale हो चुकी है अभी ownership seller की नहीं बलकि buyer की हो चुकी है पर जस इन पर्सोनम मतलब अभी एग्रिमेंट टू सेल है अभी यह सेल में बदला नहीं है इसलिए अभी यह केवल पार्टी स्की सीमित रहेगा रीसेल जनरल स्पिकिंग बात की जाए तो अगर जब एक बार सेलर ने अपने goods buyer को बेच दिये हैं तो यहाँ पर अब सेलर उनको दुबारा से रीसेल नहीं कर सकता है सिवाए अगर वो अनपेट सेलर ना हो तब क्योंकि आपको याद है जब हम अनपेट सेलर शेलर कर वाएंगे तब हम जानेंगे कि अनपेट सेलर दुबारा से अपने goods को कब रीसेल कर सकता है पर general speaking अगर बात की जाए तो जो seller है वो goods को resell नहीं कर सकता क्योंकि एक बार उसके पास से ownership जा चुकी है अब buyer के पास right है पर agreement to sale की अगर बात की जाए वो अभी sale में बदला नहीं है ownership अभी भी seller के पास में है इसलिए seller अगर चाहे तो उसको resell भी कर सकता है तो ठीके students इसी के साथ अपनी आची class complete करते हैं आज हमने बात कर ली है sale और agreement to sale को किसे कहते हैं इसका meaning क्या है और especially इन दोनों में difference क्या है sale and agreement to sale में और इसी के साथ अपनी class complete करते हैं